तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और Astroguru jii बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल Astroguru jii में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 7 दिसंबर 2020 सोमवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि से आज 12 में से 7 राशि वालों को आर्थिक लाभ के योग हैं, वहीं अन्य राशि वालों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे। तो आज कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि है, सोमवार का दिन है और आज दिन की शुरुआत मघा नक्षत्र से होगी और सिंह राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। और आज राहु काल रहेगा प्रातः काल आठ बज के उन्नीस मिनट से आरंभ होकर के प्रातः काल नौ बज के छत्तीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो राहु काल के दौरान कोई भी शुभ नया व मांगलिक कार्य आरंभ आप नहीं करें। किसी भी नई वस्तु की खरीदारी इस समय अवधि में भी आप नहीं करें। आज दिशाशूल रहेगा पूर्व दिशा में, तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ नया व मांगलिक कार्य आरंभ नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की यथाशक्ति पूजा अर्चना करके या इष्ट देवता के नाम मंत्रों का उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। किसी पराक्रम के कार्य और पुरुषार्थ की योजनाएं आप बनाएंगे, उसमें आप सफल भी रहेंगे। व्यस्तता के बीच परिवार के लिए समय निकाल पाएंगे। दाम्पत्य जीवन में पूर्ण सहयोग व समर्थन आपको मिलेगा। आत्मविश्वास भी आपका मजबूत रहेगा। भाई बहनों के साथ विचार मिलने से लाभ की स्थितियां बेहतर होगी। शुभ संदेश प्राप्त होने से उत्साह आपका बढ़ेगा। मित्रों का सहयोग भी आपको प्राप्त होगा। वाहन संबंधी समस्याएं आपको थोड़ी परेशान जरूर करेगी। घर में किसी शुभ मांगलिक कार्यक्रम की चर्चा हो सकती है। आर्थिक स्थिति वैसे आपकी मजबूत बनी रहेगी। संपत्ति में आपके बढ़ोतरी के योग हैं। विद्यार्थी वर्ग को भविष्य को मजबूत बनाने के लिए नए अवसरों की प्राप्ति होगी। तो आज आर्थिक पक्ष आपका काफी अच्छा है। आज आपका भाग्यशाली अंक 7 है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिवजी पार्वती जी का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें।
लाल पुष्प की माला अर्पित करें। यथाशक्ति बिल्व पत्र अर्पित करके ओम नमः शिवाय पंचाक्षरी महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। किसी भी पराक्रम के कार्य और पुरुषार्थ की योजनाएं आप बना पाएंगे। मित्रों का सहयोग व समर्थन बना रहेगा। किसी संपत्ति का पारिवारिक विवाद निपट जाएगा। आर्थिक स्थिति आपके पक्ष में बनी हुई है। निवेश के लिए उत्तम समय है। परिवार की जरूरतों को पूरा करने के लिए आज कार्य करेंगे, आप सफल भी रहेंगे। जीवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। माता पिता का सहयोग आपको मिलेगा। अटके हुए कार्य आपके पूरे होंगे। व्यापारी वर्ग को नए उद्यमों से लाभ प्राप्त होंगे। तो आज कोई पुरानी इच्छा भी आपकी पूरी हो पाएगी। आज आपका आर्थिक पक्ष बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है। शुभ रंग आपका लाल रंग है। लाल रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी को कच्चा दूध अर्पित करें और हलवे का भोग अर्पित करके ओम सोमेश्वराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। युक्ति और व्यवहार से कार्य क्षेत्र में आप सब कुछ प्राप्त कर पाएंगे। अधिकारी वर्ग की मदद से जटिलताएं खत्म होगी। घर के छोटे सदस्य के साथ अच्छा समय व्यतीत अवश्य करें, अच्छा व्यवहार करें। संतान पक्ष से आपको आज थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। बाहर के खान पान से परहेज करें, अन्यथा स्वास्थ्य आज आपका प्रभावित हो सकता है। व्यापार व्यवसाय में कोई नया सौदा आपके लिए फायदेमंद होगा। आपकी लाइफ में वैसे मधुरता बनी रहेगी। कोई उपहार आपको मिल सकता है। पारिवारिक संपत्ति का विकास कर पाएंगे। राजनीति से जुड़े लोगों को आर्थिक लाभ के प्रबल योग हैं। तो आज आर्थिक पक्ष आपका मजबूत रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव परिवार की यथाशक्ति गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। शिव जी को बिल्व पत्र और धतूरा चढ़ावें। पंचमेवा का भोग लगा करके ओम रुद्राय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आज का दिन आपके लिए मध्यम फलदायी होगा। कुछ आर्थिक और पारिवारिक संकोच अभी आपको दबाव में रखेंगे।
लेकिन कार्य क्षेत्र में अधिक उत्साह और तत्परता से काम आप करेंगे तो आप काफी सफल रहेंगे। योग्यता को निखारने के लिए कार्यशैली में बदलाव की आवश्यकता आपको रहेगी। कहीं शुभ संदेश आपको मिलेंगे जिससे मन भी आपका प्रसन्न होगा। साथ ही बहुत दिनों पश्चात पुराने मित्रों से मुलाकात के योग हैं। भाई बहन की मदद से पुरानी समस्याओं का अंत होगा, लेकिन अनावश्यक खर्चे से आज आपको बचना चाहिए। नए निवेश के लिए अभी समय उत्तम नहीं है, तो आज आर्थिक पक्ष आपका मध्यम रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी और पार्वती जी को शुद्ध जल में अष्टगंध मिश्रित करके स्नान करावें। पुनः शुद्ध जल अर्पित करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। बिल्व पत्र धतूरा अर्पित करें, श्रीफल चढ़ा करके ओम अघोराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आज का दिन आपके लिए मिश्रित परिणाम देने वाला होगा। पारिवारिक परेशानियां एक बार फिर से सिर उठा सकती है, लेकिन धैर्य के साथ आप सभी परेशानियों से मुक्ति पालेंगे। आर्थिक लेन देन में सावधानी आपको रखना चाहिए। अपने कार्य पर फोकस रखें, वाणी और व्यवहार पर संयम अवश्य रखें। आपके द्वारा किए गए कार्य का विरोध आज हो सकता है। राजनीति से संबंधित जातकों के प्रभाव क्षेत्र में काफी वृद्धि होगी। नए कार्य की रूपरेखा बनेगी। पिता के मार्गदर्शन और आशीर्वाद से कार्य क्षेत्र का विस्तार आप कर पाएंगे। तो आज आर्थिक पक्ष आपका मध्यम है। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव परिवार की यथाशक्ति पूजन करें, बिल्व पत्र अर्पित करें, मिश्री का भोग लगा करके ओम श्री उमापति नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कार्यस्थल पर भागदौड़ और अधिक मेहनत करने के बाद अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। दूर की व्यापारिक यात्रा आपको करना पड़ सकती है। कुछ अधीर अधूरे कार्यों को निपटाना होगा। अटके हुए धन की इससे प्राप्ति होगी। प्रियजनों से भेंट आपकी होगी और व्यय की पूर्ति आप कर पाएंगे। विद्यार्थी वर्ग को शिक्षकों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। विदेश या दूर से संबंधित कार्य करने वालों को शुभ समाचार प्राप्त होंगे। लाइफ में आपके सम्मान में वृद्धि होगी।
साझेदारी पार्टनरशिप में किए गए व्यापार व्यवसाय से आपको लाभ मिलेंगे। निवेश करने से निवेश करने से धन संपदा में बढ़ोतरी होगी। तो आज आर्थिक पक्ष भी आपका मजबूत रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी पार्वती जी को पंचामृत से स्नान करावें, शुद्ध जल गंगा जल अर्पित करें और यथाशक्ति वस्त्र आदि अर्पित करके नैवेद्य अर्पित करें और बैठ करके ओम श्री रामेश्वराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। सहज ही सभी काम समय पर आपके पूरे होते नजर आएंगे, जिससे मन आपका संतुष्ट होगा। व्यापार व्यवसाय से संबंधित कोई अनुभव प्राप्त होंगे और विभिन्न क्षेत्रों में आपकी साख बढ़ेगी। परिवार की सुख शांति के लिए कुछ खर्च कर सकते हैं। जीवन साथी का सहयोग समर्थन आपको मिलेगा। ससुराल पक्ष से संबंध में कड़वाहट के संकेत हैं। नया व्यापार शुरू करने में भाग्य का साथ आपको मिलेगा। लाभ की स्थितियां आपके लिए बेहतर होगी। किसी भी तरह के संक्रमण से सतर्क रहने की आवश्यकता है। तो आज आर्थिक पक्ष आपका बेहतर है। आज आपका भाग्यशाली अंक एक है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी को कच्चे दूध से स्नान करावें। शुद्ध जल गंगा जल अर्पित करके यथाशक्ति श्रृंगार करें। हलवे का भोग अर्पित करके ओम रुद्राय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। प्रातः से ही शुभ समाचार प्राप्त हो सकेंगे। आज वही कार्य करें जिससे बनने की उम्मीद ज्यादा हो या जिनमें आपका मन ज्यादा लगता हो। अच्छे भोजन से स्वास्थ्य में वृद्धि होगी। मित्रों व बंधुजनों के कारण तनाव होने से घर में क्लेश स्थिति क्लेश की स्थिति पैदा हो सकती है। इसलिए आज आपको थोड़ा सा सतर्क रह कर के व्यवहार करने की आवश्यकता रहेगी। लाइफ में भी सावधानी अवश्य रखें। क्रोध से रिश्तों में दरार पड़ सकती है। धन लाभ के लिए आज आपको अधिक मेहनत करना पड़ सकती है। सायंकाल के समय किसी शुभ मांगलिक कार्यक्रम में जाने का अवसर प्राप्त होगा। महत्वपूर्ण कार्यों की गोपनीयता बनाए रखें, आपको लाभ होगा। तो आज आर्थिक पक्ष आपका मध्यम है। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है।
प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव परिवार की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। मिश्री का भोग अर्पित करके ओम सोमेश्वराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपकी धाक जमेगी, एक के बाद एक मामले आपके सुलझते चले जाएंगे। धर्म कर्म के कार्यों में रुचि आपकी बढ़ेगी। किसी महान हस्ती के दर्शन लाभ होंगे। उदार और आंख के कारण उदर और आंख के कारण कष्ट आपको हो सकता है। स्वास्थ्य आपका प्रभावित हो सकता है। खान पान पर संयम अवश्य बरतें। समय के अनुसार चलने से आप उन्नति प्राप्त करेंगे। दैनिक व्यापारियों के लिए समय काफी उत्तम है। अविवाहित जातकों को विवाह संबंधी शुभ समाचार प्राप्त होंगे। गुप्त शत्रुओं पर विजयश्री की प्राप्ति होगी। विद्यार्थी वर्ग की किसी अनुभवी व्यक्ति से भेंट काफी फायदेमंद होगी। तो आज आर्थिक पक्ष आपका मजबूत है। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव परिवार की यथाशक्ति पूजन करें। नैवेद्य, ऋतुफल आदि अर्पित करके ओम सोमेश्वराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी। संतान की उन्नति से मन संतुष्ट रह, रहेगा। जटिल कार्य किसी बड़े अधिकारी की मदद से पूर्ण होते नजर आएंगे। लाभदायक उप, उपक्रमों का संचालन भी कर पाएंगे। हालांकि पड़ोसियों द्वारा कुछ परेशानी आपको हो सकती है, धैर्य धारण करें। सामाजिक क्षेत्र में प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। माता पिता के सहयोग से नया कार्य प्रारंभ कर पाएंगे। लाइफ में नई शुरुआत होगी जिससे रिश्तों में मजबूती आएगी। कर्ज से मुक्ति के योग है। आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत होती चली जाएगी। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव जी को पंचामृत से स्नान करावे, शुद्ध जल अर्पित करें और यथाशक्ति वस्त्र आदि चढ़ा करके ऋतुफल का नैवेद्य अर्पित करें, बिल्व पत्र धतूरा चढ़ावें और बैठ करके ओम नमः शिवाय पंचाक्षरी महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं।
नियोजित कार्यक्रम में आप सफल रहेंगे, आर्थिक लाभ का सुअवसर मिलेगा। पिता के सहयोग से लाभ की स्थिति बेहतर होगी। किसी बड़ी हस्ती से मेल मुलाकात के योग हैं। मेहनत और समर्पण से किए गए कार्यों में आपको विशेष सफलता मिलेगी। कुछ लोग आपकी सफलता से आहत भी होंगे। विद्यार्थी वर्ग एकाग्र होकर के परिश्रम करेंगे तो भविष्य की नींव मजबूत कर पाएंगे। जीवन साथी से विवाद की आशंका है। व्यर्थ के संदेह और तर्क वितर्क में समय और धन की बर्बादी आप नहीं करें। आज विशेष सावधानी बरतें। तो आज आर्थिक पक्ष वैसे मजबूत रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी को केसर मिले हुए दूध से स्नान करावें, शुद्ध जल अर्पित करें, वस्त्र अर्पित करें, सफेद पुष्प की माला और धतूरा अर्पित करके ओम भीमेश्वराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आज जरूरी प्रोजेक्ट पर पक्ष और विपक्ष के लोगों का सहयोग मिल सकता है। किसी महत्वाकांक्षी योजना की शुरुआत कर सकते हैं। माता से किसी बात को लेकर मतभेद हो सकते हैं, इसलिए विनम्र व्यवहार अवश्य करें। आर्थिक स्थिति का ध्यान रखें। किसी भी तरह के लेन देन से दूरी बनाकर के आज रखें। व्यय भार आपका बढ़ सकता है। व्यापार में अति आत्मविश्वास आपके लिए नुकसानदायक आज हो सकता है। जीवन साथी से रिश्तों में मजबूती आएगी। संतान के साथ जरूरी कार्यों पर विचार विमर्श कर पाएंगे। तो आज आर्थिक पक्ष आपका बेहतर रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका जामुनी रंग है। जामुनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकटों से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी को कच्चे दूध से स्नान करवा करके शुद्ध जल से स्नान करावें। सफेद पुष्प की माला और ग्यारह बिल्व पत्र अर्पित करें। मिश्री का भोग लगा करके ओम त्रिनेत्राय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।